सबी गुरु भाय बहन को मैं तहे दिल से प्रणाम करते हूं मेरी प्रणाम को स्विकार की जिएगा आज मैं कथा लेक्यार आई हूं महादेव और पार्वति का ही कथा है जो सीव चर्चा के अधारे पर में है दोस्तों मैं आप लोगों से भी कहना चाहा रही हूं कि आप लो को नाम घुषना करवाना है तो आप लोग अपना नाम लिग कर हमें कमेंट बॉक्स में लिग कर भेजे हम आपका नाम का घुषना कर देते हैं दोस्तों आप लोग कोई भी नाम भेजते हैं तो हम डेली ही उनको चेक करते हैं आप लोग भेजते हैं तो इस नाम को जो है आप लोगों से की है कि आप लोग सीव गुरू से दया मांगिएगा और अगर मिले तो चर्चा करूप में सब को बताईएगा नमसी वैसे गुरू को जरूर से जरूर परणाम कीजिएगा तो मनलब निश्वारत भाव से अगर भगमान को अब जब सेवा करते हो तो आपको मा सब कुछ देते हैं तो इसी तरह से गुरू को हमें लेकर चलना चाहिए संसार में इंसान को अगर हम लोग पकर के चलते इंसान को लेके चलते तो आमें धोखा दे देते हैं लेकिन आप भगमान को लेके चलिएगा भगमान को नजर में रहिएगा तो आपको कोई इंसान अ रहना है दोस्तों आप लोग भी इसी तरह से हमारे साथ जैसे हम गुरु का सेवा करते हैं जैसे हम गुरु के चर्चा में जाते हैं हम एक ही चीज कहा गया बस तीन सुत्र का पालन तीन सुत्र में ही सब कुछ छिपा हुआ है तीन सुत्र में तीन सुत्र को आप कोई बहुत ह पर ही उनके काम करते हैं, हम जिस तरह से भाव गुरु को देते हैं, हम जिस तरह से से शेवा देते हैं, उसी तरह जो से महादेव हमें भी देखरेक करते हैं, तो जिस तरह का आपका भाव होगा महादेव के पड़ती, जिस तरह से आपका प्रेम होगा गुरु के पड़ती, जो इसका सुष्राइट के लिए, जैसे आप अपने अपने बच्चे के लिए तरभते हो, जैसे उनका देख़ gasp के बारे में आपको खयाल र fretी है उसी तरह से हमारे गुरू का लिए भी आप लोको दिल धरकना चाहिए उसी तरह से गुरु का भी प्यार करना चाहिए कहीं भी आसपास में चर्चा हो तो आप लोग जरूर से जरूर जाए जो भी गुरु भाय बहन जो नया बनती हैं हाथ में कंगन जरूर पहने हाथ में कंगन पहने अगर कोई गुरु भाइबेन आपको राह में मिले जी जो हाथ में कंगन पहने है तो उसे बहुत ही भाव से उनको परनाम दे अपना और परनाम देते समय यह ना आपको मन में आये किस तरह का है क्या है नहीं है यही मन में होन हमारी गुरु बहन है हमारे गुरु भाय है हम उन्हें परणाम करते हैं तो इस तरह से गुरु को परणाम करिएगा आसपास में चर्चा हो तो आप लोग जरूर जाए और आप लोग को क्या अच्छा होता है क्या नहीं होता है यह भी हमें लिख कर आप लोग जरूर है जो घर का पूरा सब देख रहे कि उसके अंदर में है तो अगर बैठ कर गुरू को दया मांगते हैं नाम तो क्योंकि अपका चला गया है गुरू के पास में और आप दया मांगती हैं तो सब को मिलेगा घर का जितना सदस है सब जैसे हमें एक जन हम घर में खाना बनाते हैं तो बच्चा, हमारे सास ja सSchur पここ मिलेगा तो इस तरह का भाव लेके हमें गुरु को चर्टे रहनते हैं दीन डुगनी, राजचोगनी महादेभ करते हैं बस भाव तो I फिर से आप लोग को प्रणाम करती हूँ परनाम को सुषिकार कि त्ये रहा झाल झाल